Hello friends, welcome welcome back on my YouTube channel. तो गाइज आज की वीडियो में आप बात करेंगे 2021 TVS Apache RTR 164V versus 2021 TVS Apache RTR 182V के बारे में। अगर गाइज आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो please guys subscribe my YouTube channel and share this video और लाइक भी कर देना इस वीडियो को। तो गाइज इस वीडियो में आप 182V और 164V का डिटेल कंपेरिजन करने वाले हैं, क्योंकि गाइज ये दोनों ही बाइक सेम कंपनी की है बट थोड़ा सा प्राइस डिफरेंस है। और कुल मिला के देखा जाए तो 182V 164V से पहले आई थी, 164V काफ़ी सारे पार्ट्स लेती है 182V से। तो गाइज थोड़ा सा ही डिफरेंस है दोनों ही बाइक के अंदर, क्योंकि गाइज थोड़ा सा प्राइस डिफरेंस होने के कारण काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सी बाइक हम ले, 182V या 164V। तो गाइज इस वीडियो के अंदर आप डिटेल कंपैरिजन करेंगे 164V का और 182V का। तो गाइज वीडियो में बने रहें। तो गाइज मेजर डिफरेंस जो आता है वो सबसे पहले आता है प्राइस के अंदर। दोनों ही बाइक का जो प्राइस है वो लगभग सेम ही है। R T R one sixty four V का एक्स शोरूम प्राइस है one lakh nine thousand five hundred और 182V का एक्स शोरूम प्राइस है one lakh eleven thousand ex showroom price guys. और गाइज अब बात करते हैं दोनों ही बाइक के वेरिएंट की। R T R one eighty two V single variant के साथ आती है, ड्यूल डिस्क वेरिएंट। और गाइज जो R T R one sixty four V है वो दो वेरिएंट के साथ आती है, rear drum high horse power और rear disc high horse power. और गाइज रेयर ड्रम वेरिएंट इस बाइक की एक छोटी सी डिसएडवांटेज लगती है मेरे को। तो गाइज ये छोटी सी डिसएडवांटेज इसलिए है क्योंकि गाइज आप one lakh thirty two thousand के आसपास ऑन रोड प्राइस पे करते हो बाइक के लिए, तो भी आपको रेयर ड्रम वेरिएंट देखने को मिलता है। तो गाइज रेयर ड्रम मिलता है, कोई दिक्कत नहीं है, पर गाइज आपको इस बाइक के अंदर पतला टायर मिलता है, जो कि इसकी डिसएडवांटेज जो आप आगे चल के बात करेंगे। और गाइज अब बात करते हैं नेक्स्ट डिफरेंस की। जो नेक्स्ट डिफरेंस है वो इस बाइक का वो है लाइट्स में। R T R one sixty four V के अंदर आपको फ्रंट और रेयर दोनों ही एल ई डी लाइट मिलती हैं, पर हेलोजन बल्ब इंडिकेटर देखने को मिलते हैं। वन एट्टी टू वी के अंदर गाइज छोटी सी डिसएडवांटेज है, जो वन एट्टी टू वी की फ्रंट हेडलाइट है वो हेलोजन बल्ब है और रेयर टेल लाइट एलईडी है और हेलोजन बल्ब इंडिकेटर है। तो एक छोटी सी डिसएडवांटेज वन एट्टी टू वी के लिए फ्रंट हेडलाइट जो हेलोजन बल्ब है। और गाइज अब बात करते हैं मेजर डिफरेंस की, जो कि काफ़ी लोगों के लिए मायने भी रखता है, क्योंकि कई लोग होते हैं जो इंजन की स्पेसिफिकेशन को ध्यान में रखते हुए बाइक को चूज करते हैं। तो गाइज अब बात करते हैं इंजन के डिफरेंस के बारे में। R T R one sixty four V के अंदर गाइज आपको one fifty nine point seven C C single cylinder four valve single spark R T F I oil cool B S six compliant engine मिलता है, जो कि फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आता है। गाइज दोनों ही बाइक के अंदर आपको फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है। और क्लच की बात की जाए तो दोनों ही बाइक के अंदर आपको वेट मल्टी डिस्क क्लच देखने को मिल जाएगी। और गाइज अब बात करते हैं वन सिक्सटी फोर वी की पावर की। मैक्स पावर प्रोड्यूस करती है guys one sixty four V seventeen point six B H P की। और गाइज ये वन सिक्सटी फोर वी की सबसे बड़ी एडवांटेज है, एंट्री लेवल स्पोर्ट्स बाइक जो होती है one fifty to one sixty C C segment की बाइक, उनमें सबसे ज़्यादा powerful bike R T R one sixty four V है। और गाइज ये बाइक मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करती है फोर्टीन पॉइंट सेवन न्यूटन मीटर का। और गाइज अब बात करते हैं वन एट्टी टू वी के इंजन की। इस बाइक के अंदर आपको one seventy seven point four C C single cylinder two valve race tune fuel injection oil cool B S six compliant engine देखने को मिलता है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है सिक्सटीन पॉइंट सेवन बी bhp की और मैक्सिमम टॉर्क 15.5 न्यूटन मीटर का। तो गाइस RTR 182 की ये एक खास बात है, ये बाइक 15.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करती है। और बात करते हैं 164V के टॉर्क की, वो बाइक 14.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करती है, थोड़ा सा कम टॉर्क है। और गाइस अब बात करते हैं जो दोनों ही बाइक के इंजन में सेम चीज़ें देखने को मिलती है, वो है five speed manual transmission, clutch, wet multi disc. दोनों ही बाइक के अंदर आपको वेट मल्टी डिस्क क्लच देखने को मिलती है और दोनों ही बाइक के अंदर आपको जी टी टी फीचर देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी यूजफुल फीचर है गाइस। अगर आप जैम वगैरह में फंसे हुए हैं तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी जी टी टी फीचर से ग्लाइड थ्रू ट्रैफिक। इसका मतलब गाइस मैं बता दूं, आप बाइक को थर्ड गियर तक विदाउट थ्रोटल चला सकते हैं 17 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। और गाइस अब बात कर लेते हैं जो दोनों ही इंजन के अंदर डिफरेंस है। R T R one sixty four V के अंदर आपको फोर वेल मिलता है, ई सी you upgrade मिलता है जो कि मोर पावर प्रोड्यूस करता है। और वन एट्टी टू वी के अंदर गाइस आपको डिस्प्लेसमेंट ज़्यादा मिलती है पर वेल्व कम मिलते हैं। और गाइस अब बात करते हैं ब्रेक व्हील सस्पेंशन की। दोनों ही बाइक के अंदर आपको सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिलता है, चाहे आप वन सिक्सटी फोर वी का रेयर ड्रम वेरिएंट लें या डिस्क वेरिएंट लें। तो गाइस दोनों ही बाइक के अंदर आपको as standard single channel ABS मिलता है। अगर गाइस आप डिस्क की बात करें तो दोनों ही बाइक के अंदर आपको सेम डिस्क देखने को मिलती है। फ्रंट में आपको 270 mm की, रेयर में आपको 200 मिलीमीटर की डिस्क मिल जाएगी। पर गाइस ये तो बात थी दोनों ही बाइक के रेयर डिस्क वेरिएंट की। अगर आप रेयर ड्रम वेरिएंट लेते हैं वन सिक्सटी फोर वी का तो उसके अंदर आपको ड्रम ब्रेक ही मिलेगा 130 mm का। और गाइज अब बात करते हैं टायर्स की। दोनों ही बाइक के अंदर आपको सेम टायर देखने को मिल जाएंगे। फ्रंट में आपको 90 बाई 90 17 इंच ट्यूबलेस टायर देखने को मिलेगा और रेयर में आपको 110 by eighty seventeen inch radial tubeless tyre देखने को मिलेगा। वन सिक्सटी फोर वी के अंदर गाइज अगर आप रेयर ड्रम वेरिएंट लेते हैं उसके अंदर आपको 110 सेक्शन टायर देखने को मिल जाएगा। अगर आप रेयर डिस्क वेरिएंट लेते हैं उसके अंदर एक एडवांटेज मिल जाएगी, आपको 130 सेक्शन टायर देखने को मिल जाएगा, जो कि as compare to R T R one eighty two V rear tyre थोड़ा सा चौड़ा मिल जाएगा। और ये एक छोटी सी डिसएडवांटेज भी है गाइज वन सिक्सटी फोर वी के लिए, क्योंकि आप पे करोगे one lakh thirty two thousand के आसपास ऑन रोड बाइक के लिए, तो भी आपको रेयर ड्रम वेरिएंट पे 110 सेक्शन टायर देखने को मिलता है। अगर आप एफ जेड वी टू से कंपेयर करें, जो प्रीवियस मॉडल था एफ जेड का, उसके अंदर भी आपको ड्रम वेरिएंट मिलता था, पर गाइज आपको 140 सेक्शन टायर भी मिलता था। पर इस बाइक के अंदर आपको रेयर ड्रम वेरिएंट में 110 सेक्शन टायर देखने को मिलता है, जो कि एक छोटी डिसएडवांटेज है। और गाइज अब बात करते हैं सस्पेंशन की। दोनों ही बाइक में फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाएंगे, पर गाइज जो मेजर डिफरेंस है वो रेयर सस्पेंशन में है दोनों ही बाइक के। R T R one eighty two V के अंदर गाइज आपको रेयर में monotube inverted gas fix shock with spring aid suspension देखने को मिल जाता है, और रेयर में गाइज आपको वन सिक्सटी फोर वी के अंदर मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाता है। और गाइज बीच में मैं अपना एक छोटा सा ज्ञान देना चाहता हूँ। काफी लोग कंफ्यूज होते हैं कि मैं ये बाइक लूँ या ये बाइक लूँ या ये बाइक लूँ। तो गाइज मैं एक आपको सलाह देना चाहता हूँ कि आप उस बाइक को चूज करें जिस बाइक के अंदर आपके मन मुताबिक फीचर हो। जैसे कि गाइज आपको स्पोर्टी राइड चाहिए तो आप थोड़ी सी ज़्यादा पावरफुल बाइक लें। अगर आपको गाइज माइलेज चाहिए तो आप थोड़ी सी कम पावरफुल बाइक ले सकते हैं। अगर गाइज आपको सिर्फ लुक देखनी है तो आप लुक के बेसिस पे बाइक ले सकते हैं। अगर गाइज आपको काफ़ी फीचर लोडेड बाइक चाहिए तो आप उस बाइक को चूज कर सकते हैं। तो गाइज आप अपने मन मुताबिक बाइक को चूज करें जिस बाइक के अंदर आपके मन मुताबिक फीचर हो। आप ये ना करें कि दुनिया की सुन के बाइक लें, भाई तू ये बाइक ले ले, भाई तू वो बाइक ले ले, ऐसा नहीं होना चाहिए गाइज। आप अपने ही मन मुताबिक बाइक लें, पर सलाह सबसे लें, क्या पता कोई एक ऐसा फीचर मिल जाए आपको उस बाइक के अंदर आपकी सारी ही बाइक को नेगलेक्ट कर दो। तो गाइस इस वीडियो में बने रहे। और गाइस अब बात करते हैं दोनों ही बाइक के स्पीडोमीटर की। दोनों ही बाइक के स्पीडोमीटर अलग अलग गाइस। वन सिक्सटी 4v के अंदर आपको कंप्लीट डिजिटल स्पीडोमीटर देखने को मिलता है और 182 के अंदर आपको एनालॉग विद डिजिटल स्पीडोमीटर देखने को मिलता है। दोनों ही बाइक के जो स्पीडोमीटर है गाइस उनके जो फीचर है वो लगभग सेम ही है। जो कॉमन फीचर है गाइस वो है tachometer, speed, trip A, trip B, odometer, fuel gauge, clock, zero to sixty time recorder, high speed recorder, neutral indication, high beam, turn signal indication, engine trouble light, low fuel indication, service reminder, low battery indication और एबीएस लाइट। और गाइस जो फीचर 182 के अंदर नहीं देखने को मिलते, क्योंकि 182 फीचर के मुकाबले में दो कदम पीछे रह जाता है, बस सिर्फ और सिर्फ दो कदम पीछे। और गाइस वो दो कदम पीछे मैं बता देता हूँ कौन कौन से फीचर है। शिफ्ट लाइट, रोंग की और गाइस आप टैकोमीटर की सेटिंग को चेंज नहीं कर सकते। अगर गाइस आप चाहते हैं कि मैं कंप्लीट डिटेल रिव्यू करूँ R T R one sixty four V के स्पीडोमीटर का, आप टैकोमीटर की सेटिंग को कैसे चेंज कर सकते हैं, तो गाइज आप कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। कंप्लीट डिटेल वीडियो बना दूंगा R T R one sixty four V के स्पीडोमीटर की। और गाइज अब बात करते हैं एक सिंगल डिसएडवांटेज के बारे में जो आर टी आर सीरीज के अंदर नहीं देखने को मिलती, सिर्फ आर आर थ्री टेन के अंदर देखने को मिलती है, side stand cut off. Guys side stand cut off तो दूर की बात, इन आर टी आर सीरीज के अंदर गाइज आपको साइड स्टैंड इंडिकेशन ही नहीं मिलती। आर टी आर, चाहे आप कोई भी आर टी आर सीरीज की बाइक को उठा के देख सकते हो, R T R one sixty four V, one eighty two V, one sixty two V और टू हंड्रेड फोर वी के अंदर गाइज किसी के अंदर आपको साइड स्टैंड इंडिकेशन फीचर आपको किसी बाइक के अंदर नहीं देखने को मिलता। और गाइज अब बात करते हैं हैंडल बार्स की। दोनों ही बाइक के हैंडल बार अलग अलग है, पर गाइज जो फीचर है हैंडल बार्स के अंदर लेफ्ट और राइट साइड में वो सेम है। दोनों ही बाइक के लेफ्ट साइड में आपको high beam switch, pass switch, turn signal indication switch और हॉर्न स्विच देखने को मिल जाएगा। राइट साइड में गाइज आपको इंजन किल स्विच और इंजन स्टार्ट बटन देखने को मिल जाएगा। बट जो डिफरेंस है गाइज वो है वन सिक्सटी फोर वी के अंदर गाइज आपको सिंगल रोड हैंडल बार देखने को मिल जाएगा, वन एटी टू वी के अंदर आपको guys clip on handle bar देखने को मिल जाएगा। क्लिप ऑन हैंडल बार की वजह से गाइज आपको स्पोर्टी राइड मिलेगी और वन सिक्सटी फोर वी के अंदर गाइज आपको सिंगल रोड हैंडल बार देखने को मिलता है, तो इसके कारण थोड़ी सी राइड कंफर्टेबल हो सकती है, क्योंकि वन एटी टू वी के अंदर गाइज आपको थोड़ा सा ज़्यादा आगे झुक के बैठना पड़ेगा, जिसके कारण आपकी बैक पेन हो सकती है। पर गाइज ये कंप्लेन आज तक किसी ने नहीं की कि हमारी बैक पेन हो रही है, तो इसीलिए गाइज दोनों ही बाइक के जो हैंडल बार है वो आप कंफर्टेबल मान के चल सकते हैं। और गाइज अब बात करते हैं माइलेज की। जो दोनों ही बाइक की माइलेज ओनर क्लेम करते हैं वो on an average 43 to 50 kilometre per litre की माइलेज क्लेम करते हैं ओनर। वन एटी टू we की गाइज थोड़ी सी डिस्प्लेसमेंट ज़्यादा है, पर टेंशन ना ले गाइज, क्योंकि उसके अंदर वेल्व दो ही हैं, तो इसका मतलब दो वेल्व इंजन के अंदर कम फ्यूल पहुंचाएंगे। वन सिक्सटी फोर वी की गाइज डिस्प्लेसमेंट कम है, पर गाइज उसके अंदर वेल्व ज़्यादा है और पावर भी ज़्यादा है, जिसके कारण वेल्व ज़्यादा होने के कारण गाइज इंजन के अंदर फ्यूल ज़्यादा जाएगा। जितना ज़्यादा फ्यूल इंजन के अंदर जाएगा उत-, उतनी ही ज़्यादा बाइक पावर प्रोड्यूस करेगी। और गाइज अब बात करते हैं टॉप स्पीड की। वन सिक्सटी फोर वी की जो कंपनी टॉप स्पीड क्लेम करती है वो है one twenty one kilometre per hour की, पर गाइज जो टॉप स्पीड मैंने खुद ने टच की है वो है one thirty four kilometre per hour की। और गाइज अब बात करते हैं वन एटी टू वी की टॉप स्पीड की। जो कंपनी टॉप स्पीड क्लेम करती है वो है one hundred seventeen kilometre per hour की, और जो मैक्सिमम टॉप स्पीड जो इंडियन धुरंधर टच करते हैं हाईवे के ऊपर वो है one twenty one to one thirty kilometre per hour की। और गाइज अब बात करते हैं फ्यूल कैपेसिटी की, जो कि लास्ट डिफरेंस है। वन सिक्सटी फोर वी के अंदर गाइज आपको ट्वेल्व पॉइंट फाइव लीटर का फ्यूल टैंक देखने मिलता है और वन एटी टू वी के अंदर आपको ट्वेल्व लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। वन सिक्सटी फोर वी के अंदर आपको गाइज जीरो पॉइंट फाइव लीटर की एडवांटेज देखने को मिल जाती है और दोनों ही बाइक की जो रिजर्व कैपेसिटी है वो है टू पॉइंट फाइव लीटर। तो गाइज ये था इन दोनों ही बाइक का डिटेल कंपैरिजन। अगर गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।